हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ आलू की चटनी की recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। हम इसे बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बनाएंगे और ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए बनाते हैं। चटनी हम यहाँ पर कुंडी और कुतका लिया है, इसी से बनाएंगे। अगर आपके पास सिलबट्टा है तो सिलबट्टे का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्सी में बनाना चाहे तो ये मिक्सी में बन सकती है, लेकिन ये मिक्सी में जो इसका टेस्ट कुंडी कुतका या सिलबट्टे पर आएगा, मिक्सी में वैसा टेस्ट नहीं आएगा। इसमें डालेंगे हम दो हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखी पसंद है तो तीखी बना सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम आठ से दस लहसुन की कलियाँ। इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से बिल्कुल बारीक पीस लेना है अच्छे से। देखिए यहाँ पर हमारी मिर्च और लहसुन अच्छे से पीस चुका है। और अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया में बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना, वरना तो ये धनिए की चटनी बन जाएगी, आलू की नहीं। और इसको हमें अच्छे से पीस लेना है। देखिए यहाँ पर जो धनिया हमारा अच्छे से पीस गया है। अब इसमें डालेंगे हम यहाँ पर लाल मिर्च। अगर आपको लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करना तो आप इसकी जगह पे हरी मिर्च ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक आलू। ये उबला हुआ आलू लिया है, इसको हमने अच्छे से उबाल लिया था और इसके बाद इसका छिलका उतार लिया और ठंडा होने के बाद ही हमें इसमें डालना है। अब इसको हम अच्छे से कूट लेंगे, बिल्कुल कोई भी मोटा पीस नहीं रहना चाहिए आलू का। अब देखिए यहाँ पर हमारा आलू भी अच्छे से कूट गया है। अब इसमें डालेंगे हम दही। दही हमें बिल्कुल फ्रेश दही लेनी है और अच्छे से फैट कर लेनी है। ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करना है, वरना तो चटनी जो हमारी है अच्छी नहीं बनेगी। और याद रहे इसमें हमें दही थोड़ी थोड़ी करके ही डालनी है, एक बार में सारी दही नहीं डालनी है, वरना तो जो आलू और दही अच्छे से मिक्स नहीं होंगे। यहाँ पर मैंने सारी दही डाल दी है। अब इसमें आधा कटोरी के लगभग ये दही डाली है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें आलू बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, मोटा पीस बिल्कुल बारीक पीस लेना है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिए और इसको भी हम अच्छे से कर देंगे चटनी में मिक्स। तो यहाँ पर हमारी चटनी हो गई है बनकर तैयार। अब इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसमें आप अगर चाहें तो इसमें तड़का के लगा सकते हैं। इसमें आप जीरे का तड़का, आप कड़ी लीव्स है या फिर राई से भी इसमें तड़का लगा सकते हैं, वरना तो ये ऐसे ही अच्छी लगती है। इसे आप रोटी पराठा जैसे भी आपका मन करे सर्व कीजिए और चटकारे लीजिए चटनी।
तो लीजिए यहाँ पर हमारी चटनी हो गई है बिल्कुल बनकर तैयार। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you and bye, take care.